स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो DELHI UNIVERSITY है उसके अंदर ऐड ऑन कोर्स क्या होते हैं। ठीक है, ऐड ऑन कोर्सेज इसका मतलब है कि ये ऐसे कोर्स जिन्हें आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ साथ भी कर सकते हैं। मान लो आपने बीए कर रहे हैं आप, ठीक है, आप बीए कर रहे हैं, तीन साल की बीए है आपकी, तो आप अपनी बीए करते करते साथ साथ ये छोटे छोटे कोर्सेज भी कर सकते हैं जो कि आपको फ्यूचर में जॉब्स के लिए या किसी भी फील्ड में आप जाते हो तो आपको उसके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना ताकि सभी कोर्सेज़ के बारे में आपको अभी से पता चल जाए और इन कोर्स के हिसाब से ही आप कॉलेज अपना सेलेक्ट करो, ठीक है, ताकि कोई बात में दिक्कत ना हो। तो वीडियो को एंड तक देखना है और अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हमारा जो यूज़र नेम है इंस्टा का वो आपके सामने है और जो इसका प्रोफाइल का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप हमारी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारी डीयू की जो सारी वीडियोस हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे होती हैं वो भी आपको प्लेलिस्ट में उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप उसको ज़रूर विजिट करें ताकि आपको उससे हेल्प मिले। अब बात की जाए कि वो कौन-कौन से कोर्स हैं जो कि आप अपनी ग्रेजुएशन करते करते साथ में कर सकते हो और ये काफ़ी छोटे टाइम के कोर्स होते हैं, इसलिए आपका टाइम भी ज़्यादा नहीं लेंगे और आपको फ़ायदा देंगे ज़्यादा। तो पहला कोर्स है लैंग्वेज कोर्सेज। आप अगर मान लो बीए कर रहे हो, आप अपनी ग्रेजुएशन कर रहे हो, उसके साथ साथ आप लैंग्वेज कोर्स भी कर सकते हो फॉरेन लैंग्वेज का। जैसे मान लो फ्रेंच हो गई, जर्मन लैंग्वेज हो गई या और कोई फॉरेन लैंग्वेज है तो आप उसका कोर्स कर सकते हो। और ये काफ़ी शॉर्ट टर्म कोर्सेज होते हैं, ऐसा नहीं आपका ज़्यादा टाइम खाएंगे, आपको कम समय में आपको जो है सर्टिफिकेट्स मिल जाएंगे, कम समय में आपको आप, आपको नॉलेज मिल जाएगी और जो कि आपको फ्यूचर में काम आएगी। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया कि लैंग्वेज कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हो। अब कौन-कौन से कॉलेज हैं जो ये लैंग्वेज कोर्सेज करवाते हैं आपको एक बार बता दूं। सेंट स्टीफेंस कॉलेज है, जेएमसी है जिसको हम जीसस एंड मैरी कॉलेज कहते हैं, डीसीएसी है Delhi college of arts and commerce, Hansraj college है, दौलत राम कॉलेज है, कमला नेहरू कॉलेज है, गार्गी कॉलेज है, रामजस कॉलेज है, श्री वेंकटेश्वरा कॉलेज है, मिरांडा हाउस है, कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़ है, हिंदू कॉलेज है जिसमें मैं खुद पढ़ता हूँ, और एसजीटीबी खालसा। तो ये कॉलेजेस की लिस्ट है जो आपको फॉरेन लैंग्वेज करवा सकते हैं। और ये मैं आपको बता रहा हूँ काफ़ी शॉर्ट टर्म के लिए होता है ये कोर्स, आप इसको कर सकते हैं इंडिविजुअली जाके, ज़रूरी नहीं है कि आप जिस कॉलेज में पढ़ते हो आपको वहीं पे करना है। आप मान लो आप हिंदू में पढ़ते हो तो आप स्टीफेंस में जाके फॉरेन लैंग्वेज का इंडिविजुअली ये कोर्स कर सकते हो, कोई भी कर सकता है। ठीक है, तो ये आपको मैंने बता दिया लिस्ट ऑफ कॉलेजेस जो फॉरेन लैंग्वेज करवाते हैं। अब दूसरा कोर्स जो है वो है टूरिज्म एंड ट्रैवल मैनेजमेंट। ये क्या है, काफ़ी अच्छा है, इसकी डिमांड बढ़ रही है धीरे धीरे। आपको पता है पर्यटन की मांग बढ़ती जा रही है, टूरिस्ट, टूरिस्ट और ये टूरिज़्म, ट्रैवल, ये सारी चीज़ें, इसका जो ये पूरी इंडस्ट्री है अब ये ग्रोइंग है। और इसमें ये भी शॉर्ट टर्म का कोर्स होता है आपका, कम टाइम में आप इसको सीख सकते हैं और आपको पूरी नॉलेज मिलेगी इस फील्ड के बारे में, टूरल जो आपकी जो ट्रैवल एंड टूर के बारे में जितनी भी नॉलेज होगी आपको सब मिलेगी। और जो ये कॉलेजेस हैं जहाँ पर आपको ये मिल सकता है कोर्स, वो है श्री वेंकटेश्वरा और मिरांडा हाउस। ठीक है, तो ट्रैवल एंड टूरिज़्म जो है ये एक काफ़ी अच्छा कोर्स है।
और उसके बाद है स्पोर्ट्स एंड इवेंट मैनेजमेंट। मैं आपको बताऊं इस कोर्स के अंदर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कम क्राउड जाती है। आपको बता दूं जहाँ पर धक्का मुक्की भीड़ भाड़ ज़्यादा होती है वहाँ पर जॉब वगैरह लगने के चांस कम होते हैं। और ऐसी जगह जहाँ पर भीड़ भड़ाका ज़्यादा ना हो, जहाँ काफ़ी कम लोग हों, क्राउड कम हो, वहाँ से अगर आप कुछ कर लेते हो तो आपको जब आपको ज़रूर फ्यूचर में आपको जल्दी उस करियर में आप अपना जो है सेटल हो पाओगे। तो स्पोर्ट्स एंड इवेंट मैनेजमेंट एक ऐसा कोर्स है जो कि काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसके अंदर ग्रेट करियर आप बना सकते हो अपना। लेस क्राउडेड है, मतलब ज़्यादा लोग नहीं करते इसको, ठीक है, तो क्राउड कम है आपका, उतने ही आपके चांस ज़्यादा हैं जॉब लगने के अगर आप इसको कर लेते हो आगे जाके। और कॉलेजेस जो हैं इसको करवाते हैं वो है एस जी टी वी खालसा है, श्री गुरु तेग बहादुर खालसा कॉलेज और J M C Jesus and Mary college. अगला कोर्स है मास कम्युनिकेशन एंड मीडिया। आपने इस कोर्स के बारे में सुना होगा, ठीक है, तो ये भी काफ़ी अच्छा शॉर्ट टर्म का एक कोर्स है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं मीडिया की लाइन में या मास कम्युनिकेशन में, जनसंचार वगैरह के काम में, तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा। आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ साथ ये कोर्स कर सकते हो और करियर इन मीडिया अगर आप बनाना चाहते हो तो ये काफ़ी अच्छा कोर्स है आपके लिए। मीडिया इंडस्ट्री से अगर आप जुड़ना चाहते हो और आप अगर इंटरेस्टेड हैं। और जो कॉलेजेस हैं जो ये करवाते हैं वो है गार्गी कॉलेज है, जेएमसी है और मिरांडा हाउस है और हंसराज कॉलेज है। अब नेक्स्ट कोर्स जो है वो है एडवर्टाइजिंग एंड मार्केटिंग कम्युनिकेशन। इसमें क्या है, आपकी स्किल्स डेवलप होती हैं बोलने की एक तो, ठीक है, आपका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होता है, प्रेजेंटेशन स्किल आपकी शार्प्स होती है, इसमें शार्प होती हैं, और एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग स्किल आपकी बढ़ती है, मैनेजमेंट की स्किल आपकी इम्प्रूव होती है। और ये कोर्स भी काफ़ी अच्छा कोर्स है आपके फ्यूचर के लिए। और जो कॉलेजेस हैं जो करवाते हैं इसे वो है J M C, Jesus and Mary college, Gargi college और हंसराज कॉलेज। आपको मैं बता दूं ये इसके कोर्स को करने के लिए कॉलेजेस जो हैं अलग से अपना नोटिफिकेशन जारी करेंगे और आपको वेबसाइट पे जाके और फिर वहाँ से आपको अप्लाई करना पड़ेगा इंडिविजुअली, ठीक है। तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। आपको अभी सिर्फ ये देखना है कि कौन-कौन से कोर्स हैं। नेक्स्ट जो कोर्स है वो है टेलीविज़न फोटोग्राफी और वेब जर्नलिज्म। इसमें क्या है, आप अगर टेली जो टेलीविज़न फोटोग्राफी और वेब जर्नलिज्म की लाइन में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको ये कोर्स ज़रूर करना चाहिए। काफ़ी अच्छा इसमें करियर का ऑप्शन है आपका इन फ्यूचर के लिए, ठीक है। जर्नलिज्म में, वेब जर्नलिज्म में, ब्लॉग्स वगैरह अगर आप लिखने में इंटरेस्टेड हो, ठीक है, फोटोग्राफी में इंटरेस्टेड हो, तो काफ़ी अच्छा कोर्स है ये। और इसके लिए जो कॉलेजेस हैं वो है हंसराज, मिरांडा, गार्गी और जेएमसी। तो आपको मैं बताता जा रहा हूँ साथ के साथ जो कॉलेजेस भी हैं। और नेक्स्ट जो कोर्स है आपका वो है बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस। इस कोर्स में क्या है, जो कॉमर्स स्ट्रीम के और इको स्टूडेंट्स हैं, जिसके पास इकोनॉमिक्स भी थी अगर क्लास ट्वेल्थ में, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा कोर्स है ये। इससे आपके जो जॉब मिलने के चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये कोर्स करने से आपको क्या है, काफ़ी अच्छी नॉलेज मिल जाएगी बैंकिंग और फाइनेंशियल जो फील्ड है उसकी। और ये शॉर्ट टर्म कोर्स है, ठीक है, शॉर्ट टर्म का कोर्स है, मतलब कम समय में आपको ये ज़्यादा नॉलेज दे देगा। जो कॉलेजेस हैं जो इसको करवाते हैं वो जेएमसी, आपका जीसस एंड मैरी कॉलेज और गार्गी कॉलेज। तो मैंने आपको जो आज छः सात कोर्स बताए हैं, ये ऐसे कोर्स हैं जिन्हें हम कहते हैं एड ऑन कोर्सेज। तो आप इसको याद रखना, इनको आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ साथ भी कर सकते हो। जैसे कुछ कोर्स तो ऐसे होते हैं, आपको जैसे नॉर्मली पता होगा पोल साइंस ऑनर्स हो गया और बीए प्रोग्राम, तो आप इन दोनों को एक साथ तो नहीं कर सकते, ये तो बड़े लेवल के होते हैं। पर मान लो अगर आप पोल साइंस ऑनर्स कर रहे हो, साथ में आपको कोई और भी कोर्स करना है, तो ये छोटे-छोटे कोर्स आपको काफ़ी मदद करते हैं। आप अगर बीए प्रोग्राम कर रहे हो तो आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो आपको मैंने बता दिया है। अब अगर आपका कोई भी डाउट है तो आपको दो चीज़ें हैं, आप अपने डाउट बता सकते हैं। पहला तो है इंस्टाग्राम पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आपका रिप्लाई वहाँ पर तुरंत मिल जाएगा, या फिर आप कमेंट बॉक्स में हमें अपना डाउट बता सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बाइल, जो बेल आइकन है उसको दबा दें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।